रांची के नामकुम थाना क्षेत्र में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। गुप्त सूचना के आधार पर वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस ने 100 किलो डोडा पाउडर के साथ दो तस्कर को भी गिरफ्तार किया है, जिनसे फिलहाल पूछताछ की जा रही है। मामले को लेकर लेकर ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया कि अफीम की खेती के खिलाफ अभियान चलाया गया था, बावजूद कुछ इलाके पुलिस की नजरों से बच गए, जिसकी तस्करी की जा रही है और जिसे लेकर लगातार सूचना संकलन कर कार्रवाई की जा रही है और इसी में आज पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है।
इनको सूचना मिली थी सीनियर एसपी साहब महोदय को कि <clears throat> वहाँ से डोडा का तस्करी अब शुरू हो गया है। ये ये मौसम अब गर्म सीजन वाला हो गया है, पतझड़ का मौसम शुरू हो गया है। तो पहले जो अफीम का ओपियम का जो कल्टीवेशन होता था उसमें चीरा लगा के लोग उतना तक उसका लेटेक्स लोग एकत्रित करता था, उसका दूध एकत्रित करता था। लेकिन अब उसके पूरे प्लांट को लोग डस्ट फॉर्म में करके, पाउडर फॉर्म में करके इसकी तस्करी करना लोग शुरू कर दिए। ये पहली खेप थाना प्रभारी के तत्परता के वजह से ये।
गुमला पुलिस ने गुप्त सूचना पर कार्रवाई करते हुए भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद किया था। साथ ही पुलिस ने दीपक साहू नामक शख्स को गिरफ्तार किया था। गिरफ्तार शख्स की निशानदेही पर पुलिस ने अन्य चार लोगों को हिरासत में लिया है, जिनसे पूछताछ जारी है। बता दें कि इसके पहले भी पुलिस ने कोचागानी जंगल से कुछ दिन पहले आईईडी बम बरामद किया था। इधर इन नक्सली घटनाओं को देखते हुए पुलिस नक्सलियों को विस्फोटक सप्लाई करने वालों पर कड़ी नजर रख रही है। मुजफ्फरपुर पुलिस को भी बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल लूट की योजना बना रहे पांच अपराधियों को हथियार और अन्य सामानों के साथ धर दबोचा है। एसएसपी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने यह पूरी कार्रवाई की। आपको बता दें कि ये सभी अपराधी पहले कई अपराध की घटनाओं में शामिल रह चुके हैं।